है तो चली अब हम लोग लेक्चर बीड़ पर फोकस करेंगे ठीक है तो जोहार आप सभी स्टुएंट्स का आप सब्सक्राइब चैनल जहरकण मैंजजोन पर मैसश Unit Chandra आप सब्सक्राइब का स्वागत करता हूं आप सब्सक्राइब के यौटभ चैनल जल कर estamos पर तो प्यारे बच्चों आज के जो लेक्चर है लेक्चर नमबर 75D और यह 102 मिनिट का लेक्चर होगा क्यों आप भी सोचेंगे कि यह तो पहली बार ऐसा है कि एक से दो मिनिट का वीडियो लेक्चर हाँ आपने सई सुना थोड़ा सा जो है की छूट गया है ठीक है पिछले लेक्चर में हमने आप से कहा था कि density theorem को density theorem क्यों कहते है density का मतलब होता है घनत्व का मतलब होता है अगर मैं आपसे बात करूँ लोहे में थर्मकॉल में तो लोहा जो है की डूब जाता है पानी में और थर्मकॉल जो है की तैरता है पानी में क्योंकि उसके मॉलिक्यूल के बीच में लोहे के मॉलिक्यूल के बीच में बहुत ज्यादा मतलब क्लोजनेस रहता है बहुत गैपिंग ज्यादा नहीं रहता है दो मॉलिक्यूल के बीच में लोहे के F e k molecules के बीच में जादा gapping नहीं रहाता। इसलिए लोहा लोहा है मतलब सॉलिड है और जो है कि एक स्यूडो सॉलिड होता है और एक होता है आपका यह क्या बोल रहा है आपने केमिस्टियम पढ़ाओ क्लास 12 में तो टीक उसी परकार से जिसका डेंसेटी कम होता है जब किसी का भी डेंसेटी कम होता है वह तियारता है isl1 यह जाता है तो पानी में यह ना मतलब उसमें अगर मॉलेक्वधक बीचका डिस्टेंस वह बहुत कम होता है इसलिए वह क्या होता है पानी में त्यारता नहीं है लुक समझे 280 Revolution के बीच में वह बह। जाधा होता है आप काटीहएगा तो उसके बीक में मिलेगा आपको सर्या आप chemistry चिपड़ा रहे हैं मैथमेडिक वाटते ऑड़ते हैं ऐसा कोई बात नहीं है मैसी पड़ा रहे है तो बात समझेगा density theorem में क्या होगा कि यह जो rational number होगा ना बहुत close close बहुत चिपक चिपक के मिलेगे बहुत ज़्यादा मिलेंगे बहुत बहुत कम जगा में बहुत कम इस्पेस में बहुत ज़्यादा मात्रा में रैसनल मिलेंगे इसलिज़ को density theorem कहते हैं कैसे सर तो समझीए जैसे मैंने एक य लिया था दो रियल नंबर दो रियल नंबर के बीच में एक प्र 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 बीच में एक रैसनल मिला और फिर आरवन जो की रियल है प्लस वह रैसनल भी और रैसनल है और रियल भी तो आरवन रियल है और फिर एक रियल है तो उसके बीच में फिर एक नया रैसनल मिला फिर आऱ टू अप्र रैसनल भी जो कि प्रakार से कईयों कईयों rational मिले गा मिल जाए गा तो इस प्रकार से infinite rational numbers मिल सकता है हना दो रियल के बीच में infinite rational number मिल सकता है तो इस video session में मैंने chalk का इस्तवाल नहीं किया है हना सिर्फ मुह सही आपको समझाया है तो without chalk session कह सकते इस session को ठीक है अगर आपको यह पसंद आया है तो आप हैस्टेग में without chalk session लिख करके मतलब यह पोस्ट करेंगे सब कोई comment section में हैस्टेग में हैस्टेग लगा करके लिखेंगे विद आपका क्या लिखेंगे without chalk session है फिर without chalk session लिखिएगा बहुत बहुत धन्यवाद मिलते हैं next video lecture में lecture number 76 में तब तक के लिए जोहार कि कि